हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग रिव्यू करने जा रहे हैं all new Harrier Kaziranga edition का। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी तक आपको harrier में डार्क एडिशन और कैमो एडिशन दिखता था और अब टाटा ने एक न्यू एडिशन लॉन्च किया जिसे हम kaziranga एडिशन कहते हैं, जो राइनोसोरस के ऊपर बेस्ड है। तो बात करें इसके बूट स्पेस की, तो आपको पूरे 412 लीटर का काफ़ी बड़ा बूट स्पेस मिलता है। स्पेयर टायर आपका नीचे प्लेस्ड है, यहाँ पे आपका सब वूफर, यहाँ पे आपका स्पेयर टायर जो ऑब्वियसली छोटा है। यहाँ आपको बूट स्पेस काफ़ी बड़ा मिलता है और स्पेयर टायर ना होने की वजह से आपको बूट में काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिलती है, जहाँ पे आप अपना एक्स्ट्रा लगेज स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी जैक की प्लेसमेंट और बाकी आपके सारे पंचर किट। यहाँ पे आपको कोई भी मैट्स प्लेस नहीं मिलते हैं, आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। यहाँ पे आपका सब वूफर जे बी एल के द्वारा। यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स मिलती है। ये आपका पार्सल ट्रे जो फोल्डेबल नहीं है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा पार्सल ट्रे है। जैसा कि मैंने आपको बताया सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स हैं। यहाँ पे आपको मोस्टली चीज़ें या तो आपको गोल्डन कलर में मिलेंगी, नहीं तो फिर ब्लैक कलर में। आपको अंदर भी टैन इंटीरियर दिया गया है, six way adjustable automatic driver seats with ventilation function. आपका स्टीयरिंग व्हील कुछ इस तरह का है, लेदर रैप्ड है आपका स्टीयरिंग व्हील, डिजिटल टैकोमीटर। यहाँ पे आपका 8.8 इंच का स्क्रीन, Automatic I R V M, जो काफ़ी अच्छी बात है इस गाड़ी की। स्क्रीन थोड़ी बड़ी होनी चाहिए थी लेकिन। यहाँ पे आपके ऑडियो कंट्रोल, यहाँ पे आपके क्रूज़ कंट्रोल्स, यहाँ पे एयरबैग की बैजिंग, ये आपके म्यूज़िक कंट्रोल्स, नीचे में आपके एसी वेंट्स, उसके नीचे आपके हज़ार्ड बटन के लैम्प, और यहाँ पे आपका Automatic एसी। आपको कोई भी वायरलेस चार्जिंग पैड नहीं मिलता है इस गाड़ी में, जो होना चाहिए था इस प्राइस रेंज में। जैसा कि मैंने आपको बताया, इस गाड़ी में आपको टैन इंटीरियर्स दिए गए हैं, तो आपको हर जगह टैन और ब्लैक के टाइप का इस्तेमाल दिखता है। यहाँ Automatic क्लाइमेट कंट्रोल, यहाँ पे आपका Automatic गियर नॉब, यहाँ पे आपका क्लच, I am sorry, आपका हैंड ब्रेक जो काफ़ी यूनिक है। ये आपका आर्म रेस्ट जिसमें आपको 12 वोल्ट पावर सॉकेट मिलता है, साथ में यूएसबी चार्जर। ये आपकी सीट्स में वेंटिलेशन है, यहाँ पे kaziranga की बैजिंग, आपको वुडन डैशबोर्ड मिल, मिलता है यहाँ पे। यहाँ पे आपके स्पीकर्स, पॉकेट होल्डर्स, यहाँ पे आपके एसी वेंट्स, जे बी एल के ट्वीटर्स आपके ए पिलर पे प्लेस किए गए हैं, मैसिव panoramic sunroof.
जो आपके स्टार्टिंग से लेके एंड तक है। यहाँ पे आपको वेरियस बटन्स दिए गए हैं अपने sunroof को ऑपरेट करने के लिए, जो एक काफ़ी अच्छी चीज़ है टाटा की। यहाँ पे आपके लैम्प, यहाँ पे आपका आपका mic, vanity mirror with lights on co driver side. लेकिन ड्राइवर साइड में सब कुछ बदल जाता है, एक टिकट होल्डर भी नहीं मिलता आपको। यहाँ पे आपके विंडो कंट्रोल्स सारे ड्राइवर साइड। यह आपको डार्क क्रोम का इस्तेमाल किया गया। जी हाँ, ये इसे डार्क क्रोम कहते हैं। यहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं मिलता है as compare to another cars Tata की। आपको टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों मिल जाता है आपका स्टीयरिंग व्हील। आप इससे अपनी हाइट के लिए एडजस्ट भी कर सकते हैं और अपने रीच के लिए भी एडजस्ट कर सकते हैं। इसका मतलब होता है टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक। आपको इस गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा जगह पे डार्क क्रोम इस्तेमाल किया गया है क्योंकि इसमें टैन इंटीरियर्स हैं, that's why. यहाँ पे आपके ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, काफ़ी सारी डिटेल्स हैं इस गाड़ी के बारे में। हमें एक एक चीज़ को अच्छे से देखना पड़ता है तब क्यों तब हमें इसके सारे फीचर्स समझ आते हैं। ये वुडन वुडन डैशबोर्ड है, पुश स्टार्ट बटन, यहाँ पे आपका क्लच और एक्सेलरेटर, ग्लव बॉक्स में लाइटिंग है और कूल्ड भी है। सीट्स वेंटिलेटेड है front driver seat driver side की। तो चलते हैं इसके रियर की तरफ। तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिलते हैं, Kaziranga की बैचिंग जो काफ़ी सुंदर है, बहुत ज़्यादा सुंदर। ये आपके अपोलो के टायर्स आर एटीन. यहाँ पे आपकी लाइट्स, आपको यहाँ पे एक प्रोजेक्टर मिलता है, एक हेलोजन मिलता है, डी आर एल्स। और इस गाड़ी में आपको काफ़ी बोल्ड लुक मिलता है। टू थर्टी फाइव सिक्सटी के टायर है और पियानो ब्लैक फिनिश में आपके I R V O R V M से या वेंटिलेटेड सीट से ड्राई को ड्राइवर साइड भी, लेकिन Automatic या Automatic एडजस्टेबल नहीं मिलती है आपको सीट्स। चलते हैं इसके रियर में। रियर में आपको फॉग रियर फॉग लैम्प मिलता है, harrier की बड़ी सी बाजिंग।
ये आपका wiper, spoiler, stock lamp, Harrier की बैजिंग, यहाँ पे आपका रिवर्स पार्किंग कैमरा और रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी हैं इसमें। फ्रंट पार्किंग कोई सेंसर या कैमरा नहीं मिलता है, ना 360 कैमरा या कोई सेंसर एज सच। यहाँ पे आपको रियर फॉग लैम्प और आपको रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं, फेक एग्जॉस्ट दिए गए हैं एक स्पोर्टी लुक के लिए। फेक एग्जॉस्ट लेकिन टाटा जैसी कंपनियों से हम उम्मीद नहीं करते। यहाँ पे आपके पडल लैम्प, आपके नंबर प्लेट की जो एलईडी है, ये आपका स्पेयर टायर और गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 205 जो आपको ऑफ रोडिंग में मदद करेगा। कुछ और ज़्यादा होनी चाहिए थी लेकिन ये आपके एलईडी लैम्प, टेल लैम्प्स। अगर इसमें हमें 210 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता तो एक अच्छी ऑफ रोडर भी बन सकती थी ये गाड़ी। यहाँ पे आपको बी पिलर पे आपको एसी वेंट्स दिए प्लेस किए गए हैं। यहाँ पे आपका मैगजीन होल्डर और इस गाड़ी में स्पेस आपको बहुत ज़्यादा मिलती है। Height adjustable seat belt front के लिए भी। आई डोंट थिंक ये हाइट एडजस्टेबल है। जे बी एल के ट्वीटर स्पीकर्स आपको इसमें एट नाइन स्पीकर सिस्टम मिलता है। इसमें आपको four speaker, four tweeters and four and one sub subwoofer मिलता है। आपको लंबर सपोर्ट दिया गया है ड्राइवर सीट के लिए, जो को ड्राइवर साइड में ऐसा कुछ है ही नहीं, लेकिन सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल हैं तो आपको लंबर सपोर्ट की इतनी ज़रूरत तो पड़ेगी नहीं। रियर में आपको चार्जर्स दिए गए हैं। फ्लोर फ्लैट तो नहीं है लेकिन स्पेशियस है, आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिलती है कार में। बूट स्पेस भी इस गाड़ी का काफ़ी बड़ा है, फिर भी आपको लेग रूम ज़्यादा मिल जाता है। यहाँ पे आपके रीडिंग लैम्प्स तो कुछ इस तरह का है इसके रियर, इसकी रियर सीट जो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट में ट्विन कप होल्डर्स दिए गए हैं और आर्मरेस्ट भी आपको कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं मिलता। यहाँ पे आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट सीट्स, आपको इस गाड़ी में ज़्यादा सॉफ्ट टच का इस्तेमाल किया गया है और आपका थाई सपोर्ट, लेग रूम सब कुछ यहाँ पे अच्छा मिलता है। और यहाँ पे आपको सनरूफ भी मिल जाती है तो आपको वो एयरी एयरी फीलिंग भी मिलती है। यहाँ पे बैक से डैशबोर्ड का लुक कुछ ऐसा है।